नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community में। हम लोग बात कर रहे थे <clears throat> इससे पहले वाले वीडियो में मुगल वंश के बारे में, जिसमें हमने बाबर से लेकर के अकबर तक की सबकी बात किया था। अब यहाँ हम दूसरे जो वीडियो है उसमें Jahangir से लेकर के आगे बात करेंगे। और I hope आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ज़रूर देखा होगा, ज़रूर सॉल्व किया होगा। ठीक है, आप सॉल्व करते रहिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर ही आपको सिलेक्शन दिलाएगा। वो बड़ा काम का चीज़ होता है जो पीछे का क्वेश्चन होता है। कुछ लोग उसको अनसॉल्व क्वेश्चन भी बोलते हैं, जो सॉल्व नहीं किया होता है, तो वो भी आप ले सकते हैं मार्केट से। कुछ ऐसे भी होते हैं जिसमें क्वेश्चन प्रीवियस ईयर तो नहीं होता है, लेकिन क्वेश्चन बने हुए होते हैं जिसके चार ऑप्शन बना लेते हैं, उसको भी आप रख सकते हैं, उसको भी सॉल्व कर लेंगे। लेकिन previous year question paper solve करने के बाद उसका स्थान आता है। और बहुत सारे ऐसे प्रकाशन हैं जो previous year question paper solve कराने के लिए, जैसे कि आपका सबसे बढ़िया घटना चक्र है, सबसे बेस्ट घटना चक्र है, प्लेटफॉर्म है, किरण है, बहुत ऐसे प्रकाशन हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं। ये तीनों the best हैं मार्केट में, जिसमें हमने घटना चक्र को सबसे ऊपर रखा है। और मुझे घटना चक्र से कोई पैसा नहीं मिलता है, don't worry, बस वो अच्छा है तो इसलिए। ठीक है, चलिए तो हम लोग शुरू करते हैं अपने क्लास को। आज हम लोग बात करेंगे Jahangir से, और Jahangir से चीज़ों को आगे बढ़ाएंगे। Jahangir, आप देख रहे हैं कि अकबर की मृत्यु हो जाती है और अकबर 1605 तक शासन करता है। 1556 में बैठता है, 1605 तक शासन करता है। लगभग पूरे 50-51 साल का इनका पूरा का पूरा व्यवस्था होता है। तो 50 साल तक अकबर शासन ही करते जा रहा है। आप समझ लीजिए कि अकबर 50 साल नहीं, पूरा मतलब सदी बिता दिया है शासन करने में। तो इतना दिन तक कोई शासन करता है क्या? चलिए, अकबर के बाद Jahangir शासन के गद्दी पे बैठता है, Jahangir राजा बनता है। और Jahangir जिसका ओरिजिनल नाम सलीम था, जैसा कि हम लोगों ने पिछले वीडियो में बात किया था, सलीम, अनारकली वगैरह जैसे चीज़ों को। और इसका सलीम नाम सलीम चिश्ती के नाम पे पड़ा था, जो एक सूफी संत थे। ये भी बात हमने आपको बताया था सलीम के बारे में। ठीक है, चलिए, तो Jahangir 1605 से 1627 तक शासन करता है। एग्जाम का पॉइंट यहाँ से भी पूछ लेते हैं, VVI है कि Jahangir का टाइम पीरियड बताओ। उसके बाद Jahangir के बारे में दूसरे पॉइंट के बारे में चलते हैं। Jahangir जो है ना, न्याय का के लिए जाना जाता है Jahangir. ये क्वेश्चन एग्जाम में अपने आप में VVI है कि कौन ऐसा मुगल शासक है जो अपनी न्याय व्यवस्था के लिए जाना जाता है, तो वो मुगल शासक Jahangir है, जो अपनी न्याय व्यवस्था के लिए जाना जाता है Jahangir. इसने जंजीरे अदल यानी कि जंजीरे अदल की स्थापना किया था। जंजीरे अदल का मतलब क्या होता है वो हम आपको बताते हैं। इसे न्याय का जंजीर बोला जाता है, इसे न्याय का जंजीर, न्याय का जंजीर बोला जाता है इसे। ठीक है, था क्या वो हम आपको बताते हैं ताकि आपको समझ में आ जाए और आपको याद रह जाए। ठीक है, सिर्फ पढ़ने से तो याद तो रहेगा नहीं।
दरअसल अगर कोई भी फरियादी यानी कि कोई भी बंदा अगर कोर्ट वगैरह से फेल हो चुका है, कोर्ट में उसको जो भी मिला है, क्या बोलते हैं, उसको न्याय मिला है, उससे वो संतुष्ट नहीं है, कोर्ट के जो डिसीजंस हैं उससे संतुष्ट नहीं है, और अंतिम रूप से ये चाहता है कि राजा सम्राट खुद हमारे जो मामला है उसको देखे, समझे और फेयर एक तरीके का डिसीजन दे, तो वो जा कर के और एक जंजीर जो किले के दरवाजे पे लगा था उसको बजाए, झुलाएगा, बजाएगा घंटे को, तो वो जहांगीर तक वो पहुंच जाएगा आवाज़, यानी कि जहांगीर तक ये मैसेज चला जाएगा कि कोई फरियादी है जो आप तक पहुंचना चाहता है, जो अपनी मामले को लेकर के आप तक आया है, वो फरियादी आपसे बात करना चाहता है। तो जहांगीर क्या करेगा, उस फरियादी को बुलाएगा, उसके पूरे मामले को सुनेगा और उसके हिसाब से डिसीजन देगा। तो यही जंजीर अदल था, यानी न्याय का जंजीर था, जिसके लिए जहांगीर जाना जाता है। तो जहांगीर किस लिए जाना जाता है? अपने न्याय के लिए, जस्टिस के लिए जाना जाता है। क्वेश्चन एग्जाम में कितने बार पूछा गया है कि न्याय के लिए कौन ऐसा मुगल शासक है जो जाना जाता है, तो जहांगीर। बेटा यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे, तुम लोग जो है ना गलती मत कर लेना, ठीक है ना। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं जहांगीर के बारे में। जहांगीर की शादी मेहरुन्निसा से होती है, जिसे बाद में वो नूरजहां की उपाधि दे देता है। नूरजहां मतलब सारी दुनिया की सबसे खूबसूरत, नूरजहां का मतलब प्रकाश होता है, नूर का मतलब, तो सबसे प्रकाशवान, खूबसूरत के हिसाब से एक नाम दे दिया गया होगा। लेकिन इसका कहानी क्या है वो समझिए। मेहरुन्निसा का बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी है। इंटरेस्टिंग कहानी यह है कि मेहरुन्निसा के हस्बैंड का नाम था शेर खान या शेर अफगान, ऐसा उसका नाम था, शेर अफगान, ठीक है, शेर अफगान नाम था इसके हस्बैंड का। तो एक लड़ाई में शेर अफगान की मृत्यु हो जाती है, तो मेहरुन्निसा विधवा हो जाती है, सिंपल बात है। तो इसको अकबर के दरबार में या अकबर के हरम में रख लिया जाता है सेवा उवा के लिए, एक दासी के रूप में। तो मेहरुन्निसा दासी के रूप में काम करना शुरू कर देती है, वही झाड़ू वाड़ू लगाना, खटका वटका करना, है ना, जानते हो, पर्दा वर्दा लगाना, यही सब काम उसका रह गया। और क्या करेगी और आगे, आप समझ रहे हैं। तो नवरोज़ त्यौहार, आप नवरोज़ त्यौहार से ध्यान में आ गया होगा, बलबन ने नवरोज़ त्यौहार की शुरुआत किया था, अकबर ने भी नवरोज़ त्यौहार की शुरुआत किया था। अकबर ने कुछ शुरुआत की थी, वही बात मैं आपको बताऊंगा, पहले इस कहानी को समाप्त कर ले। तो मेहरुन्निसा दासी के रूप में काम कर रही थी, ध्यान रखिएगा। <clears throat> तो मेहरुन्निसा को नवरोज़ के त्यौहार के दिन, नवरोज़, मैं यहाँ पे थोड़ा सा मिटा दूं चीज़ों को, चाहे फिर इसी में लिख लेता हूँ। नवरोज़ के त्यौहार के दिन ये देख लेता है, कौन देख लेता है? जहांगीर देख लेता है नवरोज़ के त्यौहार के दिन, जिसको नववर्ष बोलते हैं। अब नवरोज़ के त्यौहार के दिन फेयर एंड लवली वगैरह लगा ली होगी, कुछ पहन ली होगी ऐसा कि देख लिया, ठीक है, देख लिया। अब देखते ही कहता हम ब्याह करेंगे।
तो मेहरुन्निसा को, अब मेहरुन्निसा से कौन पूछे कि तुम शादी करोगे कि नहीं Jahangir से, तो राजा है ना, वो तो कह दिया कि हम शादी करेंगे तो करेंगे तो करेंगे, तो कर लिया, ठीक है। अब मेहरुन्निसा को भी लगा कि यार ये खटका बर्तन करते करते समय बीता, अब रानी बन के समय बीतने का ज़माना है, तो क्यों हम मना करें, ये भी बात है, है ना। तो ऐसा कुछ है नहीं, रानी बन के जियो। तो मेहरुन्निसा भी कह दिया हाँ हाँ ब्याह तो करेंगे ही, तुम्हारे लिए ब्याह करने के लिए हम उस दिन सजे सबरे थे और इसी चीज़ को हम मतलब छोड़ दे, ये कितना मेहनत से तो ये समय आया है। तो नूर जहाँ के नाम से मेहरुन्निसा को रखा जाता है और मेहरुन्निसा यानी कि अब नूर जहाँ बन जाती है। और नूर जहाँ के बाबू का नाम है, इसके पिता का नाम है मिर्जा ग्यास बेग, मिर्जा ग्यास बेग इसके पिता का नाम है। तो ये बात भी आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए एक नूर जहाँ का विवाह हुआ और पूरा खानदान को उसने काम पे लगा दिया। नूर जहाँ ने क्या काम पे लगा दिया? अब देखो कहाँ दासी थी, झाड़ू खटका करती थी, अब रानी बनते ही क्या क्या करने लगी। खुद तो रानी हो गई, पिता को दिलवा दिया कहीं का बड़ा सा जागीरदारी। माँ जो नूरजहाँ की माँ है उस वो इत्र ढूंढने लगी, है ना। अब तो झाड़ू खटका के समय खत्म हो गया, गरीबी खत्म, तो अब क्या किया जाए, अब ऐसा काम करो तो इत्र, तो कहते हैं कि गुलाब से इत्र निकालने की जो टेक्निक है वो नूरजहाँ की माँ ने ढूंढा था, ये कहते हैं, इतिहासों में लिखा हुआ है। तो अब देखो क्या होता है ना कि जब बड़े लोग बन जाते हैं तो उनका जो है ना झाड़ू खटका करना भी लगता है कि अरे देखो क्या ईजाद किया है, ठीक है। चलो, तो नूरजहाँ की उपाधि धारण किया। अब आगे बढ़े, कहानी सुन लिया नूरजहाँ बनने की इनको मेहरुन्निसा का। शेर अफगान से कहाँ चले आए, नवरोज के त्योहार के दिन Jahangir की वाइफ बन गए। चलिए, कैप्टन हॉकिंग्स जो इंग्लैंड से आया था, Jahangir के दरबार में आया था। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि पहला अंग्रेज जो Jahangir के दरबार में आया था तो कैप्टन हॉकिंग्स आया था। पहला अंग्रेज जो Jahangir के दरबार में आया था कौन आया था? Captain Hawkins. और दूसरा अंग्रेज जो Jahangir के दरबार में आया था वो कौन था? टॉमस रो या थॉमस रो आया था। दरअसल ये दोनों ही आए थे क्या, ये दोनों ही व्यापार को लेकर के आए थे, व्यापार को लेकर के कि हम व्यापार करेंगे, व्यापार के हिसाब से आए थे। तो कैप्टन हॉकिंग्स को बहुत ज़्यादा सफलता तो नहीं मिल पाती है, लेकिन थॉमस रो को सफलता मिल जाती है व्यापार के लिए, और ये कोठी खोलने में भी सफल हो जाते हैं। इसलिए आप देखिएगा अंग्रेजों की पहली कोठी 1613 ईस्वी में, 1613 में, पहले तो 1608 में जो कि फेल हो गया, 1608 वाला कोठी अंग्रेजों का क्या हो गया, फेल हो गया। जब हम आधुनिक भारत पढ़ेंगे तो वहां पर हम आपको बताएंगे। तो ये क्या हो गया, ये फेल हो गया, यानी कि ये कोठी नहीं खुल पाया, ये फेल हो गया। लेकिन ये जो है ना सफल रहा, यानी कि सक्सेस रहा, ठीक है। 1613 वाला ये सूरत में, आप जानते हैं सूरत में पहली अंग्रेजी कोठी खुली थी सूरत में, ठीक है। तो ये वही थॉमस रो थे जो आए थे यहाँ पे व्यापार के लिए, व्यापार के हिसाब से आए थे। 1608 1613, दो बात मैंने आपको बता दिया। Jahangir ने गुरु अर्जुन देव, जो गुरु अर्जुन देव सिखों के पांचवें गुरु है, पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव है सिखों के पांचवें गुरु।
अमृतसर में जो स्वर्ण मंदिर है उसकी संस्थापक गुरु अर्जुन देव का ही माना जाता है। तो पांचवें गुरु है सिखों के, इन्होंने इनको फांसी दिलवा दिया था जहांगीर ने गुरु अर्जुन देव को। अब इसके पीछे कहानी क्या है, तो इसके पीछे कहानी यह है कि जो जहांगीर का एक बेटा था खुसरो और खुर्रम, दो बेटा है, तो खुसरो तो आगे चल करके शाहजहां बनता है। जो खुर्रम था उसने विद्रोह कर दिया, विद्रोह। तो खुर्रम के विद्रोह करने के बाद या खुसरो के विद्रोह करने के बाद अर्जुन देव ने उसको सहायता किया था, उसको आशीर्वाद, किताबों में लिखा हुआ है अर्जुन देव का आशीर्वाद प्राप्त था विद्रोह को, ठीक है। तो विद्रोह कर दिया, तो विद्रोह तो जहांगीर ने दबा दिया और अर्जुन देव को इसके लिए फांसी पे लटका दिया। तो गुरु अर्जुन देव, पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव को जहांगीर ने फांसी पे दिया। ये क्वेश्चन एग्जाम में 1000 बार पूछा है, याद रखिएगा इस पॉइंट को, 1000 बार इस क्वेश्चन को पूछा है एग्जाम में। चलो हो गया आगे। अब जहांगीर के आत्मकथा की बात करते हैं, तुजुके जहांगीरी। और मैंने कहा था कि मुगल वंश में दो ही ऐसे राजा हैं, दो ही ऐसे राजा हैं, एक है बाबर और एक है जहांगीर, जिसने अपना आत्मकथा लिखा। एक बाबर है, दूसरा जहांगीर है मुगलों में, जिसने अपना आत्मकथा लिखा। ये क्वेश्चन एग्जाम में बने हैं तो इसलिए इस क्वेश्चन को आप ध्यान में रखेंगे। चलिए, जहांगीर को कहाँ दफनाया गया? लाहौर में दफनाया गया, ये बात आप याद रखिएगा। उस्ताद मंसूर इसके प्रसिद्ध चित्रकार थे, ये बात मैंने आपको बताया कि चित्रकारों के एक लिस्ट है जिसमें उस्ताद मंसूर का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है। और दरअसल ये प्रकृति के चित्रकारी में एक्सपर्ट थे। प्रकृति के चित्रकारी का मतलब पक्षी चित्रकारी में एक्सपर्ट थे, पक्षी के चित्रकारी में एक्सपर्ट थे। खास करके अगर प्रकृति लिख दे तो प्रकृति टिक करना, अगर पक्षी लिख दे तो पक्षी टिक करना। तो प्रकृति के चित्रकारी में एक्सपर्ट थे उस्ताद मंसूर, ठीक है। चलिए, मैंने कहा कि शहादरा में इसका मकबरा है, तो लाहौर में दफनाया गया था, तो शहादरा में इसका क्या है, मकबरा है लाहौर में। और नूरजहां ने, नूरजहां जो इनकी बीबी था, अपने पिता का मकबरा जिसका नाम था इत्मा उद्दौला का उपाधि दिया था पिता को। तो इत्मा उद्दौला का मकबरा जिसको मिर्जा ग्यास बेग बनवाया, पहली बार पिटरा ड्यूरा का शुरुआत किया गया, पिटरा ड्यूरा का प्रयोग, सॉरी ठीक है, पिटरा ड्यूरा का प्रयोग। ये पिटरा ड्यूरा क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूं, और इत्मा उद्दौला क्या है वो मैं आपको समझाता हूं। ऊपर का चीज को मैं मिटाता हूं एक बार, ठीक है। देखो अच्छे से समझना, ठीक है, मैं आपको समझाता हूं। पिटरा ड्यूरा, पिटरा ड्यूरा क्या होता है? दरअसल कीमती पत्थर से दीवारों को सजाना, कीमती पत्थर से, कीमती पत्थर से, यहाँ पे शायद लिखा हुआ होगा, ठीक है, कीमती पत्थर से दीवारों को, दीवारों को सजाना, यही पिटरा ड्यूरा है, ठीक है, यही पिटरा ड्यूरा है, ठीक है ना। तो पहली बार पिटरा ड्यूरा की शुरुआत इत्मा उद्दौला के मकबरा में किया गया। अब इत्मा उद्दौला कौन है? तो नूरजहां के पिताजी का नाम था मिर्जा ग्यास बेग। अब देखो नूरजहां, मैंने कहा ना कि एक बार अगर सत्ता आ जाए तो क्या क्या परिवर्तन होता है। तो नूरजहां की रानी बनते ही जो परिवर्तन हुआ, अपने पिता को इत्मा उद्दौला का उपाधि दी और इसीलिए इसे इत्मा उद्दौला कहा जाता है, ठीक है। तो इत्मा उद्दौला का मकबरा भी हम आपको अभी दिखाएंगे, अभी तुरंत दिखाएंगे, सब दिखाएंगे, चिंता मत करो, सबका फोटो मेरे पास है, ठीक है। चलिए, तो वो हो गया यहाँ पे पॉइंट, और पिटरा ड्यूरा भी आप समझ में आ गया। अब देखो आगे जितने भी महल बनाए गए इसके बाद उसमें पिटरा ड्यूरा का बड़ा तेजी से विकास हुआ। ताजमहल में पिटरा ड्यूरा का बड़ा काम हुआ था, लेकिन कुछ अंग्रेजों ने कीमती पत्थर लेके चला गया। अब अंग्रेज को तो जानते हैं सबके सब चोर है, है ना, किस तरीके से। और कुछ दूसरे लोगों ने भी लेकर के गए। अब गवर्नमेंट के संरक्षण में है तो देखते हैं गवर्नमेंट या फिर वहाँ पर है या नहीं है। ये मैं कभी ताजमहल गया नहीं हूँ, तो आप लोग अगर गए हैं तो आप हमें बताएं कि वहाँ पर कीमती पत्थर से सजावट है या नहीं। अगर नहीं होगा तो वहाँ पे जो उखाड़ा गया होगा वो आपको निशान दिख रहा होगा, अगर गवर्नमेंट ने उस निशान को ऊपर में पट्टी पुटकारी नहीं किया गया होगा तो। चलिए ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं Jahangir के बारे में। यह है इत्मा उद्दौला का मकबरा, इत्मा उद्दौला का मकबरा है ये, देखिएगा संगमरमर का ऐसा कलाकारी। और ये संगमरमर का जो ये कलाकारी है ये अपने एक्सट्रीम रूप में, यानी कि अपने सबसे चरम रूप में ताजमहल में जाकर के दिखाई हमें पड़ता है, ताजमहल में। और सबसे शुरुआत में जो संगमरमर का गुंबद बनाया गया वो बनाया गया किसके मकबरे में? तो आपने जरूर देखा होगा हुमायूं का मकबरा, उसमें आपने जो गुंबद देखा होगा, आप एक बार देख सकते हैं पीछे जाकर के, क्या बोलते हैं दूसरे वीडियो में, तो वहाँ पे गुंबद क्या संगमरमर का है, और ये संगमरमर का पूरा का पूरा इत्मा उद्दौला का मकबरा है। और संगमरमर का सबसे एक्सट्रीम रूप जो है ना हमें कहाँ दिखाई देता है, तो हमें ताजमहल में दिखाई देता है। तो एक चरण है संगमरमर के प्रयोग का। यह है भाई साहब जिनके बारे में बात कर रहे थे, सलीम। अनारकली के चक्कर में तुम हम किसी से लड़ लेंगे, ठीक है। तो ये अनारकली का बॉयफ्रेंड है, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। चले आगे, तो Jahangir के बारे में बहुत सारी बात कर ली, न्याय के बारे में बात कर लिया, एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है न्याय के बारे में। तुजुके जहांगीरी के बारे में बात कर लिया हम लोगों ने, ये भी बात पूछता है। अब आते हैं Shahjahan. Shahjahan बाप रे बहुत बड़ा है ये, बहुत बड़ा वाला है। देखो मुमताज के चक्कर में ताजमहल बना दिया, मतलब आप समझ रहे हो ना, the wonder of the world है ना, ताजमहल बनवा दिया, कितना बड़ा वाला है। चलिए, Shahjahan को कला, संस्कृति और वास्तुकला के लिए जाना जाता है, बताने की जरूरत नहीं है, इसके बारे में बहुत सारी बातें आप जानते हैं। टाइम पीरियड देख लीजिए 1628 से 1658, क्योंकि 1658 में इसका बेटा Aurangjeb इसको पकड़ के जेल में डाल देता है और खुद जो है ना सत्ता का स्वामी बन जाता है, यानी कि खुद सत्ता पे बैठ जाता है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए ठीक है, Jahangir के बारे में हम लोग बात करते हैं। Jahangir सबसे पहले उसके पत्नी का नाम है मुमताज महल। सबसे पहला पॉइंट तो ये है, मुमताज महल, अजुरबंद बानो बेगम इसका नाम है, मुमताज महल के नाम से जाना गया। और जब मुमताज महल की मृत्यु हुई तो उसके याद में इसने आगरा में ताजमहल का निर्माण कर दिया, जो दुनिया में सबसे प्रसिद्ध एक प्रेम का निशानी माना जाता है और सातवां अजूबा अपने देश का है। तो अच्छा है, सातवां अजूबा है और गवर्नमेंट इससे पैसे कमाती है, आपको भी पता है, इसके रख रखाव में खर्चे भी आते हैं तो पैसे भी कमाते हैं, तो बढ़िया है, ठीक है। चलो, तो शाहजहां ने ताजमहल बनवाया, ये बात बताने की जरूरत नहीं है। और ताजमहल का निर्माण 20 वर्षों में किया था, 20,000 मजदूर इसमें 20 वर्षों तक काम करते रह गए थे। और मकरान से और क्या बोलते हैं, राजस्थान का जो क्षेत्र है वहाँ से ताजमहल संगमरमर को मंगवाया गया था और पूरा ताजमहल बनाया गया। संगमरमर की ऐसी कलाकारी पूरे दुनिया में और कहीं नहीं है जैसा ताजमहल में है, जैसा ताजमहल है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। इसके दरबार में एक फ्रांसीसी यात्री वर्नियर और ट्रेबिनियर तथा इतालवी यात्री निकोलो मनुची आए थे। निकोलो मनुची आपने देखा था, इतालवी यात्री एक था निकोलो दी केंटी, जब हम आपको पढ़ाए थे क्या दिल्ली सल्तनत, याद है कि नहीं? तो दिल्ली सल्तनत में जब निकोलो दी कोंटी आया था वो देवराय प्रथम में आया था और अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय के समय आया था। आपको बता दें विजयनगर की बात हो रही है, संगम डायनेस्टी की बात हो रही है। तो अगर नहीं याद है तो याद रखो, देखो हमारे याद रखने से क्या है, एग्जाम तो आपको पास करना है, हमको तो पास नहीं करना है ना, तो हमको याद है तो आपको भी हम रिवीजन करवा दिए, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, निकोलो डी कंटी अब्दुल रज्जाक प्रथम, निकोलो डी कंटी देवराय प्रथम और अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय। कौन से डायनेस्टी का? संगम वंश, विजयनगर साम्राज्य, ठीक है। और यहाँ पे निकोलो मनुची है, इतालवी यात्री शाहजहां के समय में आया है। चलिए, अब ये बात तो बड़ा जग जाहिर है, तो इसको बताने की जरूरत नहीं कि Aurangjeb जो है ना उसको पकड़ करके आगरा में डलवा दिया था, ठीक है। चलिए इसके बारे में बात करेंगे, बहुत लंबा बात करेंगे तो इसको लेकर के ज़्यादा दिक्कत नहीं है। उसने बनवाया क्या क्या वो देखो, लाल किला, जामा मस्जिद, ताजमहल, तख्ते ताउस, मयूर सिंहासन, बहुत सारा चीज़ बनवाया इसने, बहुत सारा चीज़ बनवाया। और लाल किला, जब दिल्ली के लाल किले में जाएंगे तो आप वहाँ पे दिखेगा क्या बोलते हैं, दीवाने आम, दीवाने खास, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगे आपको। बहुत काम किया इसने बनवाने में। आप वहाँ पे अगर जामा मस्जिद जाएंगे तो आपको अपने लघुता का अंदाज़ा हो जाएगा, इतना विशाल जामा मस्जिद है। तो इसने बहुत काम किया बनवाने उनवाने में शाहजहाँ ने। आगे देखते हैं कि शाहजहाँ के बारे में, ये तख्ते ताउस है, तख्ते ताउस मयूर सिंहासन इसको बोला जाता है। ये ताजमहल है, ये और ये खुद है महाशय, ठीक है, देख लीजिए अच्छे से। ये जामा मस्जिद है, ये खुद है, है ना। तो ये है आपका शाहजहाँ, मुमताज का हस्बैंड, बॉयफ्रेंड नहीं है, वो था बॉयफ्रेंड, ठीक है, ये हस्बैंड है, ये लीगल है। अच्छा वो भी लीगल है क्या, पता नहीं, तुम लोग बताना वो लीगल था कि नहीं। कौन?
अनारकली वाला। चलो ठीक है, तख्ते ताउस। चलो तख्ते ताउस के बारे में एक इंटरेस्टिंग पॉइंट बताते हैं। कहते हैं कि कोहिनूर हीरा यहाँ पर लगा हुआ था, शायद ये जो दिख रहा वही है क्या, कोहिनूर हीरा यहाँ पे लगा होता है कहते हैं। लेकिन कोहिनूर हीरा की जब बात आ गई तो मैं कोहिनूर हीरा का एक पूरा का पूरा आपको उसका जर्नी बता दूं कि क्या है कोहिनूर हीरा की जर्नी। कोहिनूर, ठीक है, कोहिनूर हीरा जो हीरा है, ठीक है, तो कोहिनूर क्या बोलते गोलकुंडा के खदान से निकला था और वहां के राजा से होते हुए कहां तक पहुंचा था, मुगल तक पहुंचा था, मुगलों तक। दरअसल ये अलग अलग तरीके से मुगलों तक पहुंचा था, अलग अलग तरीके से, ठीक है, मुगलों तक पहुंचा था। फिर मुगलों से ये कहाँ गया, नादिर शाह के पास गया। नादिर शाह जो ईरान का राजा था, नादिर शाह। फिर नादिर शाह से ये पहुंच गया किसी तरीके से रंजीत सिंह, जो सिखों का बहुत विशाल साम्राज्य इसने स्थापना किया था, रंजीत सिंह के पास पहुंच गया, ठीक है। फिर रंजीत सिंह से ये पहुंच गया कहां, अंग्रेज के पास। रंजीत सिंह से कहां पहुंच गया, अंग्रेज के पास। ये इसका पूरा का पूरा है। और आजकल कहां है, तो आजकल ये इंग्लैंड के महारानी के मुकुट में है, तो इंग्लैंड के महारानी के ताज में है। और जहां जहां गया वहां वहां पे काट छाट हुआ, हर जगह काट छाट होकर के अपने अपने तरीके से इसे एडजस्ट किया गया। यहां भी काट छाट हुआ तो यहां भी एडजस्ट किया गया। चलिए, कहते हैं कि रंजीत सिंह के बारे में थोड़ा सा और अंग्रेजों के बारे में। तो रंजीत सिंह ने जब अंग्रेजों को दिया था ये पूरा कोहिनूर हीरा, तो रंजीत सिंह का जो राजधानी था वो था कहाँ पे, लाहौर और अमृतसर। तो वो और उनका पूरा एरिया भी वही था, लाहौर अमृतसर वगैरह, यानी आज का पाकिस्तान और जम्मू कश्मीर वगैरह का एरिया है, वो उसका एरिया था। तो इसी हिसाब से, चूंकि वो एरिया रंजीत सिंह का था, तो इस हिसाब से जो आज का पाकिस्तान है वो कहता है कि कोहिनूर हीरा मेरा है। पाकिस्तान कहता है मेरा है, पाकिस्तान कहता है मेरा है, मेरा है। और चूंकि रंजीत सिंह मेरा है तो हिंदुस्तान कहता है कि मेरा है। हिंदुस्तान क्या कहता है, मेरा है। अब ये लिखने की जरूरत क्या है, तो लिखने की जरूरत है, इंटरेस्टिंग पॉइंट है, इसलिए लिखने की जरूरत है। बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ठीक है। मेरा है, दोनों कहता है मेरा है। कहानी समझिए थोड़ा सा। कहानी ये है कि <clears throat> जिस जिस के पास ये कोहिनूर हीरा गया, जिस जिस के पास, उसका साम्राज्य खत्म हो गया। गोलकुंडा खत्म, मुगल खत्म। आप जानते हैं कि लेटर मुगल नादिर शाह का जब आक्रमण हुआ था तो उस समय मोहम्मद शाह मुगल सम्राट थे, और मोहम्मद शाह जब मुगल सम्राट थे तो वो हमला करते हैं, मोहम्मद शाह अपना किला छोड़ के भागने की कोशिश करता है, लेकिन नादिर शाह पकड़ लेता है और फिर वहाँ पे मयूर सिंहासन लेकर के चला जाता है। तो ये भी क्वेश्चन एग्जाम का है कि मयूर सिंहासन पे अंतिम बैठने वाला शासक कौन था, मुगल शासक, तो मोहम्मद शाह रंगीला। ठीक है, तो ये भी लिख देता हूं मैं, मयूर सिंहासन पर, मयूर सिंहासन पर अंतिम मुगल सम्राट कौन बैठा, कौन बैठा, तो मोहम्मद शाह रंगीला, मोहम्मद शाह रंगीला। ठीक है, इसका नाम ही रंगीला है तो आप समझ सकते हैं शासक कैसा होगा। ठीक है, इसको ट्रांसजेंडर में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था इस रंगीले को। ठीक है, नाम ही है रंगीला, तो रंगीला। चलिए हो गया, तो इसका भी शासन खत्म। और नादिर शाह के पास गया तो नादिर शाह का भी शासन खत्म हो गया, यानी कि उसके जो आने वाले इंसेस्टर थे, शाहरुख था और भी था, राजा था, अंतिम में वो भी खत्म हो गया। रंजीत सिंह के पास आया, रंजीत सिंह खत्म हो गया, उसका कुछ नहीं बचा। अंग्रेज के पास गया, अंग्रेज का भी खत्म हो गया। अब जानते हैं अंग्रेजों का सूरज चारों तरफ से डूब गया, अभी है अंग्रेज के पास ही। और जानते हैं कि उसका जो डेवलपमेंट है वो बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं है, हम उससे ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं। और एक समय कोरोना से पहले तो हम उसको पीछे करने ही वाले थे कि कोरोना आ गया। अभी कोरोना सब कुछ अच्छे तरीके से समाप्त हो जाए तो हमारी इकोनॉमी उससे आगे निकल जाएगी। तो इसका भी शासन खत्म। तो जिसके पास गया उसका शासन खत्म। तो हिंदुस्तान कहता है मेरा है, तो मैं कहता हूँ तुम्हारा नहीं है। हिंदुस्तान को कहता हूँ तुम्हारा नहीं है, तुम मत मांगो, क्यों मांग रहे हो, हटाओ। पाकिस्तान कहता है मेरा, हाँ इसको दे दो, इसको दे दो, इसको दे दो। किस लिए दो? कल को ये मेरा हो जाएगा और फिर हम इसको समुद्र में फेंक देंगे, हम नहीं रखेंगे भाई, इसको रखना नहीं है, जहां भी गया उसको देख रहा हो ना, तो क्यों रखेंगे। तो अगर भारत सरकार कहती है कि मेरा है तो नहीं, मेरा नहीं। पाकिस्तान कहते दे दो, दे दो, दे दो, इसी को दो, इसी हम ना रखेंगे भाई, हम ना रखेंगे। बाप रे, इस मनहूस को कौन रखे, मनहूसियत है ये। चलिए, और Aurangjeb के बारे में एक इंटरेस्टिंग जो कमेंट है शशि थरूर साहब ने किया, वो मैं बता दूं कि अगर आप और अंग्रेजों का म्यूजियम घूमेंगे इंग्लैंड में, तो वो सारे के सारे म्यूजियम जो है ना, सारे के सारे चोर बाजार नजर आते हैं। चोर है ही, सब के सब चोर है, चोर बाजार नजर आते हैं। क्यों? क्योंकि पूरे दुनिया से वो चीज़ों को इकट्ठा करके जहाँ जहाँ राज किया है वहाँ रखा है म्यूजियम में। कहता क्या है कि ये मेरा है। बताओ, ऐसा चोर, मतलब हम जान रहे हैं कि मेरा है, उसके बाद तुम कहते हो कि तुम मेरा है, तो तुम चोरी करके लाया है। अब उससे कैसे निपटा जाए? उस सरकार को शर्म भी नहीं आती है कि खुले में रखा है, सब जानता है कि कौन सा मोन्यूमेंट्स कहाँ का है, उसके बाद भी तुम लेके रखे हुए हो। अब उसके म्यूजियम में देखोगे ना तो हमारे हड़प्पा संस्कृति से कितना सारा चीज़ वहाँ रखा हुआ है। अब क्या कहेगा, वो मेरा है।
अरे गजब चोर है यार, गजब चोर है, सब के सब चोर ही हैं, पता नहीं शर्म भी नहीं, लाज भी नहीं आता है। चलो आगे बढ़ते हैं, ये समझ में आ गया। चलिए, तो ये था हमारा शाहजहां के बारे में कुछ पॉइंट जो मैंने आपको बताया। आगे देखते हैं कुछ Aurangjeb के बारे में। Aurangjeb बड़ा इंपॉर्टेंट है, 1658 से 1707। Aurangjeb इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, इसलिए Aurangjeb इंपॉर्टेंट है। तो जरा सा कुछ Aurangjeb के बारे में बात कर ले। दरअसल Aurangjeb जो है ना, जब दक्षिण भारत में अपने साम्राज्य को देख रहा था, मुगल साम्राज्य का दक्षिण भारत में विस्तार कर रहा था, ठीक है, दक्षिण भारत में जिस समय ये शासक बना, तो क्या हुआ कि शाहजहां का तबीयत खराब हुआ था, कुछ गड़बड़ी आई थी, तो Aurangjeb ने दक्षिण भारत में ही अपने आप को क्या घोषित कर लिया, अपने आप को अगला मुगल सम्राट घोषित कर लिया। तो ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है कि कौन ऐसा मुगल सम्राट है जो दक्षिण भारत में ही अपने आप को सम्राट घोषित कर लिया था, तो Aurangjeb, ठीक है, सम्राट घोषित कर लेता है, सम्राट, ठीक है, दक्षिण भारत में ही। लेकिन अब सम्राट बनना कोई ऐसा तो नहीं है कि एकदम आसानी से आप बन जाएंगे। अरे भैया, तुम्हारा भाई सब दूगो तीन गो यहाँ पर है, सुजा है, मुराद है, ये सब क्या करेगा, है ना। और <clears throat> जब तक तुम उससे लड़ाई नहीं लड़ोगे तब तक तो कोई बात बनेगा नहीं ना, ठीक है। और Aurangjeb का एक बड़ा भाई था Aurangjeb का, जिसका नाम था दारा शिकोह। दारा शिकोह बड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसने अनुवाद किया था, ठीक है, रज्मनामा में महाभारत का अनुवाद किया था, ठीक है। तो दारा शिकोह बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। तो दारा शिकोह भी था, तो ध्यान रखिएगा इसको अलग अलग युद्ध लड़ना पड़ा, अलग अलग युद्ध लड़ना पड़ा, धर्मत का युद्ध, सामूगढ़ का युद्ध, देवरी का युद्ध, बहुत सारे युद्ध लड़ना पड़ा, जिसमें सुजा, मुराद, दारा शिकोह और Aurangjeb ये चारों इंक्लूड थे। और सब के सब जो है ना नॉकआउट मैच खेलना शुरू हो गया, एक दूसरे से नॉकआउट मैच खेलना शुरू हो गया। और फाइनल में फिर अंतिम में दारा शिकोह और मुराद के बीच में लड़ाई है, सॉरी दारा शिकोह और Aurangjeb के बीच में लड़ाई होती है और Aurangjeb जीत लाते हैं और फिर फाइनल ट्रॉफी Aurangjeb के पास। ये जो नॉकआउट मैच हुआ ना चारों भाई में, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, है ना। धर्मत, सामूगढ़, देवरी और भी युद्ध है, ठीक है। चलिए, तो इस चारों भाई के आपसी लड़ाई में नॉकआउट मैच में फाइनल में दारा शिकोह और Aurangjeb के बीच होती है और फिर फाइनल Aurangjeb जीत लेता है और राजा बन जाता है। दारा शिकोह इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा दारा शिकोह। और एक बात और बता रहे थे कि शाहजहां जो है ना <clears throat> वो दारा शिकोह को फेवर करता है। यही बात आप समझ लीजिए कि शाहजहां दारा शिकोह को क्या कहता है, फेवर करता है। बावजूद इसके तो जब Aurangjeb जीत लेता है फाइनली और फिर से एक बार राजा बनता है तो दो बार ही अपने आप को ताज पहनाता है। तो यही बात यहाँ पे लिखा हुआ है कि कौन ऐसा शासक है जो दो बार ही अपने आप को ताज पहनाया, तो वो Aurangjeb है। एक बार तो दक्षिण में जो कि यहाँ पर देखा, और एक बार जीतने के बाद, तो ये दूसरा बार था, ठीक है, ताज पहना लिया। ताज पहनाने के बाद पहला काम क्या किया कि अपने बाप को जेल में बंद किया। पहला काम तो ये किया जो पीछे लिखा हुआ था।
सबसे पहला काम, क्यों? क्योंकि वो नहीं चाहता था कि Aurangjeb जो है ना राजा बने। कौन नहीं चाहता था? Shahjahan. तो किसको चाहता था? दारा शिकोह को चाहता था राजा बने, ठीक है। तो नहीं चाहता था, ये भी गुस्से में था, तो इसने उसको जेल में बंद कर दिया। जेल का मतलब है कि नज़रबंद कर दिया आगरा के किले में ही, ठीक है। और वहां पे अपनी बहन को भी डाल दिया कि तुम अपने पिता का भी देख रेख करना, यहाँ पे बहन को डाल दिया, ठीक है। तो दोनों यहाँ पे बढ़ाए गए और वहीं पे उनकी मृत्यु हो गई। किसकी? Shahjahan की। 1666 ईस्वी में Shahjahan की मृत्यु कहाँ होती है? आगरे के किले में, 1666 में। तो ये बातें चूंकि यहाँ से रिलेटेड थी तो इसलिए मैंने फाइनल बात वहाँ नहीं किया था। तो ये बात लिख लीजिएगा कि 1666 में, 1666 में Shahjahan की क्या होती है? Shahjahan की मृत्यु होती है। ये बात आप अपने कॉपी में जरूर लिख लेंगे 1666 में, ठीक है। चलो हो गया, Aurangjeb राजा बन गया। चलिए अब अगला पॉइंट Aurangjeb के बारे में क्या है। राजा बनते ही उसने सबसे पहले साम्राज्य विस्तार की तरफ ध्यान दिया और चूंकि ये एक कट्टर राजा था, यानी कि जो इस्लामी जितने भी प्रथा है उसके हिसाब से ये अपने आप को चलाना चाहता था और उसके हिसाब से शासन भी करना चाहता था हिंदुस्तान पे। ये एक इसका सबसे इम्पोर्टेंट है शासन के बेस का, मतलब जो ना शरिया का शासन या इस्लामिक जो रूल होता है उसके हिसाब से ये काम करना चाहता है, काम किया भी उसी के हिसाब से। और ये भी देखिए लगभग 50 सालों तक शासन किया। आप दिख रहा है ना 1658 से 1707 में जाकर मृत्यु हुई है, तो 50 सालों तक ये भी लगभग शासन किया। तो एक बहुत बड़ा समय जो है ना Aurangjeb का रहा है, ये भी बात आप समझ लीजिए। तो उस बड़े समय में बहुत सारा काम किया, जिसमें से इंपॉर्टेंट एग्जाम के जो क्वेश्चन बनते हैं वो जरा मैं आपके साथ अगर शेयर करना शुरू करूं तो कुछ इस तरीके से है कि इसने गुरु तेग बहादुर को मार डाला, ठीक है। सिखों के नौवें गुरु है गुरु तेग बहादुर, नाइन्थ गुरु है गुरु तेग बहादुर, 10वें गुरु है गुरु गोविंद सिंह, ठीक है ना। तो नाइन्थ गुरु गुरु तेग बहादुर को इन्होंने मार डाला। किसने? Aurangjeb ने मार डाला गुरु तेग बहादुर को। और पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव को किसने मारा? तो Shahjahan ने मारा, सॉरी Jahangir ने मारा, याद रखिएगा। तो पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव को Jahangir ने मारा और नौवें गुरु गुरु तेग बहादुर जी को किसने मारा? Aurangjeb ने मारा और पांचवें को Jahangir ने मारा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। इसे जिंदा पीर कहा जाता है, जिंदा पीर, ये भी क्वेश्चन एग्जाम बना है तो जिंदा पीर कहा जाता है, ठीक है। चलो, अकबर ने जजिया हटा दिया था, इसने जजिया लगा दिया। आप देखो मैं अकबर के साथ तुलना करता हूं और अकबर का कुछ पॉइंट अगर छूट गया होगा तो अपने कॉपी में आप लिख लीजिएगा और बड़ा इत्मीनान से पढ़िए हमारे साथ, बड़े प्यार से आप हमारे साथ पढ़िए, हर चीज़ आपको मिलता हुआ चला जाएगा। तो इसने जजिया फिर से लगाया, अकबर छोड़ दिया था, इसने फिर से लगाया, ठीक है। इसके दरबार में सबसे ज़्यादा हिंदू अधिकारी थे और ये एग्जाम का क्वेश्चन है, यानी कि जो कट्टर है उसी के दरबार में सबसे ज़्यादा हिंदू अधिकारी थे। ये एग्जाम का क्वेश्चन कई बार बना है कि कौन ऐसा मुगल सम्राट था जिसके दरबार में सबसे ज़्यादा हिंदू अधिकारी थे या हिंदू मनसबदार थे या हिंदू मनसब थे या हिंदू ऑफिशियल्स थे सबसे ज़्यादा। कुछ भी पूछे तो उसका आंसर होगा Aurangjeb.
Got it. आगे बढ़े, कट्टर होने के बाद इसलिए एग्जाम का क्वेश्चन ये बन जाता है। चलो ठीक है, बीना बजाना, मैंने बीना गलत लिखा है, ठीक है, बीना बजाना जानता था वो, बीना बजाना जानता था, ठीक है, वो क्या करता था, बीना बजाना जानता था। और जब हम आपको समुद्रगुप्त पढ़ा रहे थे उस समय मैंने आपको बताया था कि वो बीना बजाना जानता था समुद्रगुप्त भी, उस समय भी मैंने आपको बताया था, और यहाँ भी मैं आपको बता रहा हूँ कि ये वीणा बजाना जानता था। कौन? Aurangjeb भी वीणा। तो आपसे क्वेश्चन पूछेगा कौन ऐसा मुगल सम्राट है जो वीणा बजाना जानता था, तो वो Aurangjeb था जो वीणा बजाना जानता था। ये बात भी आप ध्यान में रखेंगे। तेग बहादुर को मार दिया, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। चलिए, जजिया कर को फिर से लागू कर दिया। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं ये क्या क्या किया है आगे, ठीक है। उसने अगर जैसे कि मैं कुछ कुछ लोगों से आपको कंपेयर करता हूँ, जिस तरीके से अशोक ने धर्म महामात्र की नियुक्ति किया था, एक धार्मिक अधिकारी था, Aurangjeb ने मुहतसिब नामक अधिकारी की नियुक्ति किया जो धार्मिक अधिकारी है। एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है मुहतसिब। इसका काम क्या है कि जो लोग है या जो व्यवस्था है वो इस्लामिक रूप से चल रहा है कि नहीं चल रहा है वो देखना, ठीक है। मुहतसिब का यही काम था, धार्मिक अधिकारी था। Aurangjeb ने इसे नियुक्त किया था, याद रखिएगा अच्छे तरीके से। Aurangjeb ने लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया। अगर आप ध्यान दीजिएगा, लाल किले में जितने भी, लाल किले के अंदर जितने मोन्यूमेंट्स है, लाल किला तो बनवाया Shahjahan, और लाल किले के अंदर जितने मोन्यूमेंट्स है वो सबके सब Shahjahan ने बनवाया था, लेकिन मोती मस्जिद का निर्माण Aurangjeb ने करवाया था लाल किले के अंदर। वो भी हम आपको फोटो दिखाएंगे मोती मस्जिद का भी, ध्यान में आप रखेंगे इस बात को। इससे आप कंफ्यूजन होगा, क्या कंफ्यूजन होगा कि लाल किले का निर्माण किसने किया, तो Shahjahan ने, लेकिन लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने किया, Aurangjeb ने। ये कंफ्यूजन अपने मन से निकाल दीजिए। और एक तरीके का ट्रिक भी बन जाएगा आपको याद रखने का कि लाल किले का सब कुछ तो Shahjahan में होगा, लेकिन मोती मस्जिद कौन होगा, Aurangjeb होगा। तो ऐसे भी करके आप याद रख सकते हैं, बड़ा सिंपल तरीके से आप याद रख सकते हैं चीजों को, ठीक है। आगे बात करते हैं, औरंगाबाद में बीबी का मकबरा बनवाया। बीबी का मकबरा रबिया उद दुर्रानी, ये भी हम आपको दिखाएंगे। रबिया उद दुर्रानी वाइफ का नाम है, बीबी का मकबरा उसको कहा जाता है। कहाँ बनवाया, औरंगाबाद में। तो ये इसका भी फोटो हम आपको दिखाएंगे, तो ये दोनों फोटो से आपको याद हो जाएगा, याद रखिएगा, अभी दिखाने वाले हैं। चलिए, लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण करवाया, ये भी फोटो हम आपको दिखाएंगे, तो इसका भी आपको या फोटो से याद हो जाएगा, लाहौर के बादशाही मस्जिद, ठीक है। चलिए आगे, अब पॉइंट आता है Aurangjeb के कट्टरपंथी का, जिसमें एक चीज पीछे मैंने कहा कि उसने जजिया कर लगाया, तो जजिया कर लगाया फिर से हटाया किसने था, अकबर ने। संगीत पे प्रतिबंध लगा दिया। अब देखो, खुद बीना बजाने में होशियार है, लेकिन यहाँ संगीत पे प्रतिबंध लगा रहा है। वाह रे वाह। इसने कहा था कि संगीत को धरती के इतने अंदर दबा दो कि कभी बाहर न निकल पाए, क्योंकि इस्लाम में कहते हैं कि संगीत हराम है, तो ऐसा कहते हैं, तो वो इसलिए प्रतिबंध लगाया था।
सिक्कों पे जो कलमा खुदा जाता था उसको मना कर दिया इसने कि सिक्का पे कोई कलमा नहीं खुदवाया जाएगा, क्योंकि ये पवित्र चीज होता है और सिक्के जहां तहां किस किस के हाथ में जाते हैं, नीचे गिरता है तो ये अपवित्र हो जाएगा, तो उसने बंद करवा दिया, यानी सिक्कों पे कलमा खुदवाना बंद करवा दिया। नौरोज, अब चूंकि आप जानते हैं कि बलबन ने नौरोज त्योहार को शुरू किया था, बलबन ने नौरोज त्योहार को शुरू किया था, अब ये रोक दिया, क्यों? क्योंकि कहता है कि ये इस्लामिक नहीं है, ये तो पारसी त्योहार है और हम इसे नहीं मानेंगे, तो इसने बंद करवा दिया नौरोज को। देखो जब भी मैं कुछ बताता ना हूं तो उसके पीछे ये बता रहा हूं कि किसने शुरू किया था। इससे क्या होता है कि आपका रिवीजन हो रहा है और आपके कॉपी में आपका पेन चल रहा होगा शायद। इसने सती प्रथा पे प्रतिबंध लगवाया। अकबर ने भी सती प्रथा पे प्रतिबंध लगवाने की कोशिश की, तो कोशिश लोगों ने की लेकिन ये फलीभूत नहीं हुआ। कब तक? जब तक कि विलियम बेंटिंक के सहयोग से राजा राम मोहन राय के सहयोग से विलियम बेंटिंक ने इसे पूर्ण रूप से कानून बना करके ना रोक दिया, ठीक है, तब तक ये फलीभूत नहीं हुआ 1856 में। चलिए, इसने झरोखा दर्शन पे प्रतिबंध लगाया। अब झरोखा दर्शन किसने शुरू किया था? अकबर ने शुरू किया था। जैसा कि मैंने बताया कि जो भी शुरू किया था किसने, वो सब मैं बताते चलता हूँ। तो झरोखा दर्शन अकबर ने शुरू किया था। ये होता क्या है? तो ये कुछ ऐसा होता है कि राजा जो है ना अपने गैलरी में निकल करके और अपने प्रजा को दर्शन देता है, इसको झरोखा दर्शन कहते हैं। जैसे आजकल शाहरुख खान या सलमान खान या अमिताभ बच्चन करते हैं, अपने गैलरी अपने गेट पे आकर के और अपने दर्शकों अपने चाहने वालों को हाय हाय बाय बाय टाटा करता है। पता नहीं इससे क्या होता है, लोग इतना पागल हो जाए, इतना एक्साइटेड है शाहरुख को देखने के लिए, सलमान अमिताभ बच्चन को देखने के लिए इतना एक्साइटेड है। क्यों एक्साइटेड? मतलब पैसा मिल जाएगा क्या? आज जीवन चलाने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी है पैसा, इस बात को आप अच्छे तरीके से याद रख लीजिएगा। लोग कहते हैं पैसा सब कुछ नहीं है, मेरा मानना है कि 99.99% सब कुछ है, 0.01% कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो अब उसको ऐसे ऐसे हाई करने से, उसको देखने से क्या नहीं मिलेगा, ठीक है। चलो वही झरोखा दर्शन है जो मैंने आपको बताया, तो झरोखा दर्शन बंद करवा दिया। तुलादान प्रथा, ये तुलादान प्रथा क्या किसने शुरू किया? अकबर ने शुरू किया। तुलादान प्रथा अकबर ने शुरू किया और बंद किसने किया? Aurangjeb ने। किस लिए? क्योंकि ये इस्लामिक नहीं है। तुलादान प्रथा क्या है? तो राजा अपने जन्मदिन पे अपने वजन के बराबर, मतलब जो भी जवाहरात से अपने को तौलता था और फिर बाद में वो जनता में बांट दिया जाता था। अब समझ लीजिए कैसा ये प्रथा था, इसको बंद करवा दिया। अरे इससे बहुत सारा संपत्ति बाहर निकल जाता होगा, इसलिए बंद करवा दिया, ठीक है। तो ये सारा चीज मतलब कि ये इसने बैन ज्यादा किया, चीजों को बैन करना। इसने दीवार पे चित्रकारी बैन करवा दिया, संगीत चित्र, दीवार पे जो चित्रकारी बनता है, पेंटिंग इसके समय में एकदम नरक में चला गया, पेंटिंग चूंकि इस्लामी रूप से सही नहीं है, संगीत एकदम खत्म हो गया जबकि बिना खुद बजाता था, ठीक है। तो बहुत सारी चीज़ों को इसने समाप्त कर दिया Aurangjeb ने।
किया क्या, तो दिल्ली में मोती मस्जिद का निर्माण किया, लाहौर में बादशाही मस्जिद का निर्माण किया और Aurangjeb में बीबी के मकबरा का निर्माण किया Aurangjeb ने। Aurangjeb के बारे में कहा जाता है कि Aurangjeb को दक्षिण भारत के कीड़े ने उसको उसके साम्राज्य का अंत कर दिया, क्योंकि Aurangjeb दक्षिण में अपना विस्तार चाहता था और दक्षिण में वो अपना विस्तार नहीं कर पाया था, इसलिए अपने शासन के अंतिम 20-22 साल तो वो साउथ में ही रह गया था। तो जब वो साउथ में रह गया तो पूरे भारत में विद्रोह होना शुरू हो गया, जो Aurangjeb संभाल नहीं पाया और उसी बीच उसकी मृत्यु हो गई और आने वाला जो शासक था वो किसी काम का नहीं था, तो वो और न संभाल पाया। यानी कि Aurangjeb के बनाए गए नीति को आने वाले शासक संभाल नहीं पाए। हाँ, Aurangjeb का एक बहुत बड़ा दुश्मन थे शिवाजी। तो शिवाजी किसी भी तरीके से Maratha साम्राज्य को वो तोड़ना या उसको समाप्त कर देना चाहते थे, इसलिए उन्होंने शिवाजी से संधि करने के लिए जयसिंह को, राजा जयसिंह को भेजा था, जिसने पुरंदर की संधि की थी 1665 में शिवाजी से। और शिवाजी को Aurangjeb जो है ना अपने किले में, आगरे किले में बंद कर लेता है। लेकिन शिवाजी भी बड़ा चतुर आदमी थे, वो महिला के वेश बदल करके, अब ये समझ में नहीं आता कि किस महिला ने उनको अपना कपड़ा दिया, किसी को पटा लिए होंगे, खैर महिला के वेश में निकल जाते हैं, ठीक है, और वहां से भाग जाते हैं। तो शिवाजी उनका बड़ा कट्टर प्रतिद्वंदी था Aurangjeb का, ठीक है, शिवाजी को लेकर के। जरा कुछ फोटो देख ले। ये बादशाही मस्जिद है, याद रखिएगा, कहाँ का है? लाहौर का है। ये बीबी का मकबरा है। इसको देखने से नहीं लगता है कि कुपोषित ताजमहल है। इससे पहले आपने ताजमहल देखा, ये कुपोषित मकबरा दिखता है ना। देखो ताजमहल कितना हरा फरा फैला सा लगता है, ऐसा लगता है कि कॉम्प्लेन नहीं पिया है इसने। तो ये कुपोषित सा मकबरा बीबी का मकबरा है, Aurangjeb ने बनवाया था। और ये दिल्ली का मोती मस्जिद है लाल किले के अंदर, जिसके बारे में कंफ्यूजन आपको हो रहा होगा, क्योंकि दिल्ली के लाल किले का निर्माण तो करवाया शाहजहां ने, लेकिन इस मोती मस्जिद का निर्माण जो बिल्कुल संगमरमर की है पूरा का पूरा, वो निर्माण किसने किया? Aurangjeb ने किया। और ये Aurangjeb है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। आगे बढ़े तो हम लोग Aurangjeb और शाहजहां के बारे में, सॉरी मराठों के बारे में बात कर रहे थे, तो वो बात भी हम यहाँ पे कर ले। 1665 में जैसा कि हमने आपको बताया कि शिवाजी और राजा जयसिंह के बीच में संधि हुआ था, पुरंदर का संधि। ये क्वेश्चन एग्जाम का बन जाता है। दरअसल जयसिंह जो थे ना वो सेनापति थे, सेनापति थे किसके? Aurangjeb के सेनापति थे जयसिंह, Aurangjeb के। और वो शिवाजी अब चूंकि बहुत चतुर थे तो शिवाजी को उसने अपनी बातों में ला करके और आगरे के किले तक लेकर के भी आ गया था, लेकिन फिर अंतिम में शिवाजी तो शिवाजी थे, ठीक है, तो वो निकल गए। चलो ठीक है, आ गया। Aurangjeb की मृत्यु के बाद उसे कहाँ दफनाया गया? तो दौलताबाद में दफनाया गया, दौलताबाद में दफनाया गया। ये वही दौलताबाद है जहां राजधानी ट्रांसफर किया था कभी मोहम्मद बिन तुगलक यानी पगला ने, क्योंकि आप जानते हैं एग्जाम का क्वेश्चन है कि पगला सुल्तान कौन है, तो MBTA Mohammad बिन तुगलक है।
चलिए, इसके समय Aurangjeb के समय विद्रोह कहाँ कहाँ हुआ था? तो जाटों का विद्रोह हुआ था। राजा राम और चुरामनी जाटों का बहुत बड़ा राजा माना जाता है और उसका एग्जाम का क्वेश्चन कभी कभी दिख जाता है। बुंदेला छत्रसाल, छत्रसाल के ऊपर में कविता भी है, आप जानते हैं राजा छत्रसाल को लेकर के, तो ये बुंदेला था। सतनामी का विद्रोह, सिख गुरु तेग बहादुर की नाइन्थ गुरु गुरु तेग बहादुर को इसने क्या किया था, मृत्यु हो गए थे। और राठौरों का दुर्गादास राठौर इसके बड़े कट्टर दुश्मन थे, क्योंकि Aurangjeb जो है ना राठौरों को उनका साम्राज्य वापस नहीं कर रहे थे और जो राजा थे राठौरों के उनको राजा मानने से इनकार कर लिया था। तो दुर्गादास राठौर वहाँ जो कि राठौरों के सेनापति थे, वो राजा को लेकर के, राजा दिलीप सिंह होते हैं, उनको लेकर के वापस आते हैं। ठीक है, दिलीप सिंह ही होते हैं कि अमर सिंह होते हैं, ऐसे अमर सिंह राठौर होते हैं शायद। तो उनको लेकर के वापस आते हैं, गद्दी पर रखते हैं और फिर राठौरों की तरफ से झंडा बुलंद कर देते हैं दुर्गादास राठौर। तो Aurangjeb का जो इतना विद्रोह था और इसमें सबसे बड़ा विद्रोह और सबसे बड़ा दुश्मन जो उनका शिवाजी था, इन सब को Aurangjeb झेल नहीं पाया। और जब Aurangjeb की मृत्यु हुई, चूंकि इसकी मृत्यु 1707 में हो गई और 50 साल तक शासन किया है, बूढ़ा तो ऐसे भी हो गया है, तो Aurangjeb की जब मृत्यु होती है तो ये विद्रोह को उनके आने वाले शासक भी नहीं झेल पाते हैं और यहाँ से मुगल वंश पतन हो जाता है। यानी आने वाले जितने भी बहादुर शाह से लेकर के बहादुर शाह जफर तक, है ना, यानी बहादुर शाह, जहांदार शाह, फर्रुख सियर, ठीक है, उसके बाद मोहम्मद शाह रंगीला और बहुत सारे शासक आना शुरू हो जाते हैं। ठीक है, उसके बाद आते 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 लास्ट में बहादुर शाह जफर तक आते हैं जो 1857 तक पहुंच जाते हैं। तो हम लोग इसको आधुनिक भारत में लेटर मुगल को यानी उत्तर मुगल को देखेंगे। यहाँ पे Aurangjeb के मृत्यु के साथ हम यहाँ पे मुगलों को रोक देते हैं, यानी कि मुगलों को यहाँ पे समाप्त करते हैं, मुगल का काम यहाँ पे हो गया। तो Aurangjeb के इतने सारे जो दुश्मन थे वो सब आगे चल करके मुगल वंश को जहाँ तहाँ से चोट करते हैं और मुगल वंश बिखरता चला जाता है। उसको संभालने वाला एक भी राजा नहीं होता है Aurangjeb के बाद। और अंततः मुगल जो है ना वो किसी न किसी के पेंशन के ऊपर पलने वाला नाम मात्र का राजा हो जाता है और 1857 के बाद वो राजगद्दी भी समाप्त हो जाती है। और जानते हैं कि आज भी मुगलों के वंशज जो आप देखिएगा इंटरनेट पे वो मौजूद है, बड़ी गरीबी हालत में है लेकिन वो मौजूद है और उनको 6000 रुपया का पेंशन भारत सरकार की तरफ से दिया जा रहा है। ये बात मैंने उन्हीं के इंटरव्यू में, वो जो एक महिला है जो मुगलों की राजकुमारी हैं, उन्हीं के इंटरव्यू में मैंने ये बात सुना है। बड़े फर्राटा से इंटरव्यू देती हैं और उनके बहुत सारे इंटरव्यू हैं जो यूट्यूब पे मौजूद है, तो आप देख सकते हैं मुगलों के अंतिम राजकुमारी और उनके इंटरव्यू को। ठीक है, चलिए, कलकत्ते में रहते हैं, हावड़ा में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं, अगला है हम लोग अब सूर डायनेस्टी, जो कि मैंने आपको कहा था कि मैं सूर को मुगलों के बाद पढ़ाऊंगा, तो ये सूर डायनेस्टी हमारे पास में आ गया। हिंदी में भी है, इंग्लिश में ही लिखा हुआ है और हिंदी में भी आपको दिख जाएगा। तो हम आपको सूर डायनेस्टी, और ये है आपका Shershah सूरी, ये Shershah है, ठीक है। कौन है? Shershah, शेर है ये, ठीक है, Shershah. इसके बारे में अब कुछ बात करते हैं। तो फिर से मैं हुमायूं पे वापस चलता हूँ और जो पिछले वीडियो में हमने बात किया था उसको यहाँ पर एक बार शुरू करता हूँ। तो हुमायूं को जब पीछे चलता हूँ तो मैंने कहा था कि बिलग्रामी के यानी कन्नौज और बिलग्रामी के युद्ध के बाद जब Shershah जीतता है तो हुमायूं भारत छोड़ देता है, और हुमायूं जब भारत छोड़ता है और ईरान भाग जाता है तो यहाँ पे भारत में सूर वंश की स्थापना हो जाता है। ये बात वहाँ पे हमने आपसे किया था और उसी बात को मैं यहाँ पे आगे दोहराता हूँ। Shershah 1540 से 1545 सिर्फ 5 साल का उनका शासन होता है, लेकिन उनके वंशजों का शासन 1540 से 1555 तक होता है। यानी कि सूर साम्राज्य का शासन 15 साल तक है, लेकिन Shershah का शासन सिर्फ 5 साल तक है। याद रखिएगा इस बात को। जब हुमायूं भारत छोड़ के चला जाता है तो Shershah गद्दी पे बैठते हैं। Shershah के पिता, मैंने जब आपको क्या बोलते हैं इल्तुतमिश पढ़ाया तो मैंने कहा था इक्तेदार और इक्ता, मैंने वहां पे बताया था कि सासाराम के जागीरदार और इक्तेदार थे कौन? हसन खान, जो कि Shershah के पिता थे। तो यानी कि Shershah एक राज परिवार में पैदा लेने वाला बच्चा है या राज परिवार में पैदा लेने वाला शासक है। ये बात भी आप अच्छे तरीके से समझिएगा। लेकिन चूंकि उसकी सौतेली माँ के साथ उसका नहीं बनता है Shershah का, तो Shershah व्यक्तिगत रूप से अपना पूरा का पूरा एम्पायर बनाने के लिए काम करने लगता है और वो अलग अलग जगह नौकरी भी करता है। नौकरी करता है जैसे कि वो मुगलों के यहाँ भी नौकरी करता है, छोटे अफगानियों के यहाँ नौकरी करता है, जो बिहार में नूहानी अफगान सरदार होते हैं, नूहानी सरदार, उसके यहाँ भी नौकरी करते हैं, मुगलों के यहाँ नौकरी करते हैं और अपनी जो प्रसिद्धि है या अपनी जो मजबूती है वो सबको दिखाते हैं, ठीक है। और अंत में वो भारत के सम्राट बन जाते हैं। ये बात भी आप समझिएगा। तो कहानी में बताने लगूंगा तो बहुत समय चला जाएगा, मैं आपको बस पहुंचा रहा हूं वहां जहां तक हमने हुमायूं को छोड़ा था, बीच वाले गैप पे। तो वो गैप है सूर साम्राज्य का। चलिए ठीक है, आगे। Shershah अपने प्रशासन और भू राजस्व पद्धति के लिए जाना जाता है Shershah, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है। और मैंने आपको बताया था कि अकबर के यहाँ टोडरमल काम करते हैं जो उनका वित्त मंत्री है, लेकिन टोडरमल उससे पहले Shershah के यहाँ काम करते हैं। ये बात भी मैंने आपको शायद बताया होगा, नहीं तो मैं आपको बताता हूं कि टोडरमल टोडरमल Shershah का भी वित्त मंत्री था, याद रखिएगा, क्योंकि आप जानते हैं Shershah के बाद तुरंत अकबर आ जाता है और Shershah के जितने भी नीति होते हैं कमोबेश अकबर उसी के आधार पर अपना शासन करता है। तो अकबर के लिए कुछ नीतियां आसान भी हो जाती है, खास करके जमीन को लेकर के नीति जो नीति होती है, पट्टा और कबूलियत जैसी चीज़ें Shershah शुरू करते हैं। भू राजस्व के लिए मैंने यहाँ पे लिखा है कि भू राजस्व के लिए पट्टा और कबूलियत जैसी चीज़ें Shershah शुरू करते हैं। तो पट्टा और कबूलियत मतलब कि जो ज़मीन आप लेंगे वो पट्टा है और कबूल कीजिए कि आप इतना जो है ना लगान देंगे, और लगान कितना था, 1/3 था, 1/3। तो ये सारे Shershah के किए हुए हैं, जो कि आगे चल करके उसमें क्या बोलते हैं, कुछ एड ऑन करते हैं। कौन? अकबर करते हैं एड ऑन। तो Shershah बड़ा इंपॉर्टेंट है अपने प्रशासन के लिए, भू राजस्व के लिए। Shershah के प्रशासन के बारे में एक कहानी बड़ा प्रचलित है, एनसीईआरटी वगैरह में लिखा हुआ है कि अगर कोई बुढ़िया आधी रात में, यानी कि 12 बजे रात को भी आधी रात में हीरे जवाहरात से की टोकरी लेकर के एक सुनसान रोड पर भी जाए तो किसी की हिम्मत नहीं कि उसकी टोकरी को ले ले या उसमें से कुछ ले ले। इतना मतलब सख्त प्रशासन था Shershah का, आप समझ सकते हैं। बुढ़िया शब्द का प्रयोग यहाँ पे देखो, यहाँ पे इस लाइन का बहुत मतलब निकलता है। अगर मतलब मैं समझाऊं तो बुढ़िया एक संकेत है, मतलब कमजोर से कमजोर। बुढ़िया का मतलब क्या है, एक तो औरत जो कमजोर होती है और उसमें भी बुढ़िया यानी कि वो और कमजोर, तो एकदम कमजोर कोई इंसान और क्या लेके जा रहा है, हीरे जवाहरात, मतलब कि महंगा से महंगा आइटम भी, और कब लेके जा रहा है, रात में, यानी कि जिस समय छीनने की घटना सबसे ज्यादा हो सकती है, और वो भी सुनसान पे, यानी कि कोई सिपाही नहीं है, उसके बाद भी किसी की हिम्मत नहीं है कि उसे छू ले। मतलब इसका पूरा जो व्याख्या है कुछ इस तरीके से है कि किसी भी हालत में उसके प्रशासन में कहीं कोई दिक्कत नहीं हो सकती है, इसका मतलब ये होता है। तो इतना प्रशासन के लिए जाना जाता है Shershah. Shershah अपने ग्रैंड ट्रंक रोड के लिए जाना जाता है। ग्रैंड ट्रंक रोड आप जानते हैं जो आज भी NH1 और NH2 के लिए जाना जाता है ग्रैंड ट्रंक रोड, आज भी आप जानते हैं इस बात को। ये दोनों मिलाकर के ग्रैंड ट्रंक रोड बन जाता है। हम आपकी इसके बारे में बात करेंगे, इसका पिक्चर भी आपको दिखाएंगे। और रुपया नाम का सिक्का जारी किया, और यही रुपया से आज भी हमारे देश का जो पैसे का नाम है वो रुपया है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि सबसे पहले रुपया नाम का सिक्का किसने जारी किया, तो Shershah ने जारी किया, और ये चांदी का सिक्का था। और इसका इंपॉर्टेंस इतना ज़्यादा है कि आज भी अपने देश के सिक्के का नाम क्या है बेटा, रुपया है। आज भी अपने देश के सिक्के का नाम रुपया है। इस बात को अच्छे तरीके से समझिएगा, ये Shershah का ही then है। तो ग्रैंड ट्रंक रोड भी बात कर लिए। इसने पुराना किला, जो दिल्ली का पुराना किला है, ये Shershah ने बनवाया था। आप जाइए पुराना किला, मैं दिखाऊंगा भी। इसको सासाराम में दफनाया गया, वहीं पे इसका मकबरा है। तो ये सासाराम का मकबरा भी हम आपको दिखाएंगे, अभी तुरंत दिखाएंगे। और कालिंजर पे विजय प्राप्त करते हुए इसकी मृत्यु हो गई। अब इसके बारे में एनसीईआरटी वगैरह में कहानी क्या बताते हैं, चूंकि ये बड़ा बहादुर था और जहां भी सैनिक अभियान होता था वहां पे खुद ही रहता था वो आगे आगे, इतना बहादुर था, ठीक है। तो क्या हुआ कि तोप का गोला तोप का गोला छूटा और कहते हैं कि दीवार से यानी कि कालिंजर के किले से टकरा करके वापस आ गया, कैरम बोर्ड की तरह रिवाइंड हो गया। और वापस आकर के जो जहां घोड़ा पर खड़ा था, चूंकि आगे आगे तो रहता ही था, इसी के पास आकर के इसको बोला कि फटलू, तो बोला फट लो, तो फट लिया और ये भी फट लिया, ठीक है। तो कहने का मतलब इसकी मृत्यु हो गई। कुछ इतिहासकार कहते हैं कि तोप चलाया गया लेकिन उसकी गोला जो है ना लुढ़क करके, यानी कि गोला वहां तक नहीं पहुंचा, लुढ़क के यहाँ इसके पास गया और फट लिया। दोनों ही हालात में गोला जो तोप का था वो Shershah के पास ही आकर के फट लिया, तो Shershah भी फट लिए, तो ये निकल लिए, ठीक है। तो वही कालिंजर में इनकी मृत्यु हुई। समझ में आ गया ना। तो Shershah के बारे में अगर याद रखना है तो आपको याद रखना है कालिंजर मृत्यु के लिए, रुपया सिक्के के लिए, ग्रैंड ट्रंक रोड याद रखना है और इनका प्रशासन याद रखना है। यही Shershah का सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है पूरे पॉइंट में। और अगर आपसे क्वेश्चन घुमा के पूछ ले तो टोडरमल पहले Shershah के यहाँ काम करते थे, Shershah से ही मतलब क्वेश्चन पूछेगा कि टोडरमल अकबर से पहले किसके दरबार में थे, तो Shershah के दरबार में थे। Shershah के बाद इस्लाम शाह, मोहम्मद आदिल शाह, ये सब आते हैं, किसी काम का नहीं है। इसी मोहम्मद आदिल शाह के साथ हुमायूं का लड़ाई होता है 1555 में सरहिंदी की लड़ाई, और सरहिंद की लड़ाई के बाद हुमायूं मोहम्मद आदिल शाह को हराता है और फिर से मुगल वंश की स्थापना करता है और मुगल वंश फिर से शुरू हो जाता है। तो वो जो गैप था उसको हमने यहाँ पे पूरा कर दिया ना। चलो अभी कुछ फोटो देख लो। यह है आपका Shershah का मकबरा जो चारों तरफ पानियों के बीच में है। यहाँ पर देखिए सड़क बना हुआ है पानी के बीच में। यह है पुराना किला, है ना, ये लवर्स पॉइंट माना जाता है दिल्ली में, आप जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा ये दिल्ली के लवर्स पॉइंट है, ठीक है। चलो ये है Shershah का रुपया जो चांदी का है, ये Shershah का रुपया है। हमको नहीं पता है इसमें क्या लिखा हुआ है क्योंकि पढ़ने नहीं आता है इनकी भाषा जो फारसी है या अरबी है, ठीक है, लेकिन है। और यह है Grand Trunk Road, original road ऐसा था जो अभी भी कुछ रोड को कुछ दूरी तक प्रिजर्व करके रखा है गवर्नमेंट ने, और यहाँ पे लिख दिया है देखो, ठीक है, ओरिजिनल रोड ऐसा था, है ना। और आज के डेट में ग्रैंड ट्रंक रोड का क्या कहानी है, तो कहाँ से कहाँ तक था वही बात बताता हूं मैं ग्रैंड ट्रंक रोड के बारे में। देखिए जीटी रोड ये आज के डेट में NH1 और एंड और नहीं एंड NH2 को मिला करके बना दिया गया है, NH2 को मिला करके, ठीक है। कहां से कहां तक, तो देखो जो शुरुआत था, शुरुआत में ये था, मतलब अभी है कलकत्ता से, यानी कि कलकत्ता से अमृतसर, तो कलकत्ता से अमृतसर है NH1, sorry Calcutta से दिल्ली है NH1 और दिल्ली से अमृतसर है NH2। तो कलकत्ता से अमृतसर पूरा का पूरा था, अभी है वर्तमान में वर्तमान में। और NH1 NH2 को थोड़ा सा बांट दे तो NH1 है कलकत्ता से दिल्ली, कलकत्ता से दिल्ली, और NH2 है दिल्ली से अमृतसर, दिल्ली से अमृतसर। ये अभी तो NH1 NH2 मिलकर के क्या बनाता है, GT road बनाता है। ठीक है, पक्का। आगे बढ़े, चलिए। तो ये ग्रैंड ट्रंक रोड के बारे में बात कर लिया, फोटो वोटो भी अब अच्छे तरीके से देख लिए होंगे, लवर्स पॉइंट भी देख लिए। चलिए अब बात करते हैं मराठाओं के बारे में। Maratha का स्थापना किसने किया था? शिवाजी ने। 1627 से 1680 शिवाजी ने मराठाओं का स्थापना किया था। Maratha का ध्यान रखिएगा, एक बार शिवाजी के बारे में बात करते हैं। दरअसल Maratha जो है ना वो महाराष्ट्र के एरिया के पहाड़ी इलाका के रहने वाले लोग, और चूंकि पहाड़ी इलाका में रहने वाले और लूट करके अपना जीवन चलाने वाले लोग थे, और लूटपाट करने से इनमें एक साहस भर गया, और यही साहस जो है ना वो क्या बोलते हैं, मुगलों से लड़ने में इनको योगदान दिया। क्योंकि मुगल इतना बड़ा विशाल और छोटा सा Maratha साम्राज्य ये इतना कैसे लड़ सकता है Aurangjeb से। हाँ, आगे चल कर के मुगल टूटने लगते हैं, Maratha बढ़ने लगता है, तो आप क्षेत्र का विस्तार आप देखते हैं आगे चल करके। लेकिन जब शुरुआती दौर की बात करते हैं तो छोटा सा Maratha साम्राज्य जो सतारा और पुणे जैसे इलाकों में और रायगढ़ उनकी राजधानी हुआ करती थी शिवाजी की, उन इलाकों में छोटा सा जगह और इतना बड़ा मुगल सम्राट कैसे लड़ सकता है। तो एक साहस था जो उनसे लड़ता था। साहस बहुत बड़ी चीज है, याद रखिएगा साहस। ठीक है, चलिए शिवाजी महाराज की बात करते हैं। 1627 से 1680, 1627 में शिवाजी महाराज का जन्म हुआ था, 1680 में शिवाजी महाराज की मृत्यु होती है। Aurangjeb के समय ही इनकी मृत्यु हो जाती है शिवाजी महाराज की, याद रखिएगा, क्योंकि Aurangjeb की मृत्यु 1607 में होता है। शिवाजी महाराज के पिता का नाम है शाहजी भोसले। शाहजी भोसले शिवाजी महाराज के पिता का नाम है। माता का नाम जीजाबाई है। धार्मिक शिक्षक रामदास है। याद रखिएगा, एग्जाम का क्वेश्चन है ये सारे के सारे जो भी मैंने यहाँ पे बताया है। चलो ठीक है, आगे 1659 में इन्होंने अफजल खान को मार दिया, अफजल खान को, और पुरंदर की संधि 1665 में किया। इस बात को मैंने आपको बताया कि राजा जय सिंह और शिवाजी के बीच में पुरंदर की संधि हुई थी, और शिवाजी को यहाँ पे क्या कर लिया गया था, अरेस्ट कर लिया गया था Aurangjeb के द्वारा, नजरबंद कर लिया गया था, और शिवाजी लड़की के वेश में बदल के उनके कपड़े पहन करके वहां से भाग गए थे। तो मैंने कहा था कि शिवाजी पता नहीं किसको पटा लिए होंगे और उनका कपड़ा पहन लिया होगा, किसने दिया होगा आप सोच लीजिए, कोई ना कोई तो दिया ही होगा। तो वहां से निकल लिए शिवाजी, ठीक है, और भाग गए। शिवाजी के बारे में बहुत सारी बातें हैं, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ बात करके हम आगे बढ़ जाएंगे। शिवाजी चौथ और सरदेशमुखी दो तरीके का एक टैक्स वसूल करते थे। चौथ का मतलब होता है एक चौथा, यानी इनकम का 25% तुम हमको दे दो, नहीं तो हम तुमको हमला करेंगे। और सरदेशमुखी इसलिए था क्योंकि वो मानते थे कि ये मराठों की संपत्ति है और चूंकि तुम्हारे पास है तो तुम 10% हमको दो। अगर मैं इसको अच्छे से समझाऊं तो एक कुछ इस तरीके से एक तरीके का आपको बदमाशी का एक उदाहरण मिल जाएगा। कैसे, देखो, तुम हमको चौथ दो, यानी कि अपने इनकम का 25%। क्यों दो? नहीं दोगे तो तुम पर हमला करेंगे और हम करेंगे, नहीं तो पैसा दो, हफ्ता वसूलना। ये था चौथ। शिवाजी जबरदस्ती कहते नहीं करोगे तो हमला करेंगे, यानी कि मुझसे बचना है तो चौथ दो। और सरदेशमुखी क्या था? तो सरदेशमुखी में कहते हैं कि चूंकि ये मेरी संपत्ति, ऐसी जबरदस्ती मेरी संपत्ति है, तुम उसका 10% इनकम हमको दो। तो ये जो चौथ और सरदेशमुखी था ये बड़ा इंपॉर्टेंट था। और जो सरदेशमुखी था वो स्पेशली राजा के खर्चे के लिए जाता था। चौथ तो चला जाता था राजकोष में, लेकिन सरदेशमुखी राजा के खर्चे में जाता था, याद रखिएगा इस बात को। तो शिवाजी बड़े ही ये शिवाजी है, वीर शिवाजी, बड़े इंपॉर्टेंट राजा थे, बड़े इंपॉर्टेंट राजा थे शिवाजी, ठीक है, बहुत भारतीय इतिहास में इनका बड़ा नाम है। चलिए, शिवाजी के बाद शिवाजी के दरबार में उनके अष्ट प्रधान रहते थे। अष्ट प्रधान से भी एग्जाम का क्वेश्चन बनते हैं। शिवाजी के दरबार के अष्ट प्रधान कौन कौन थे? पेशवा जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है प्रधानमंत्री के रूप में। मजुमदार, आज भी मजुमदार टाइटल के लोग बहुत सारे मिल जाएंगे जो अमात्य थे, यानी राजस्व या वित्त मंत्री कहलाते थे। आज भी आपको मजुमदार टाइटल के लोग बहुत सारे लोग मिल जाएंगे। वकिया नवीस गृह मंत्री हुआ करते थे। दबीर विदेश मंत्री तो सुमंत भी कहा जाता था। एग्जाम का क्वेश्चन दबीर से बहुत बार बना है, बहुत बारी। और सुरनबीस यानी कि सचिव, शाही पत्राचार के प्रमुख, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बहुत बार बना है। पंडित राव धार्मिक मामलों का, पंडित राव से तो धार्मिक मामला आप समझ में आ जाएंगे, तो ये क्वेश्चन बनाने का कोई तुक नहीं है, देखते ही टिक हो जाएगा। सरे नौबत सेनापति, ये भी देखते ही टिक हो जाएगा, सैन्य कमांडर है। न्यायाधीश, न्यायाधीश होगा, ये भी देखते ही टिक हो जाएगा। याद क्या रखना है आपको? वकिया नवीस, दबीर, सुरनबीस, याद रखिएगा इसको, ठीक है। गृह मंत्री, विदेश मंत्री, शाही पत्राचार का प्रमुख, ठीक है, जिसको चिटनिस भी कहा जाता था, ठीक है, चिटनिस। पक्का। आगे बढ़े तो ये शिवाजी के अष्ट प्रधान थे। और इससे पहले हमने पिछले वीडियो में अकबर के बारे में बताया था जिनका नवरत्न था, ठीक है। उससे पहले हमने आपको बताया था केडीआर के बारे में, उनके पास अष्ट दिग्गज था। तो ये कुछ कुछ ऐसे हैं जिनको आप संभाल लीजिएगा। उससे भी पहले हमने बताया था चंद्रगुप्त द्वितीय के बारे में, उनके पास भी नवरत्न थे, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला है शिवाजी महाराज की मृत्यु के बाद आगे जो राजा बनते हैं, संभाजी महाराज, राजा राम, ताराबाई, साहू, ये बनते हैं। और आपको हम बता दें कि साहू को Aurangjeb कैद कर लेता है, साहू को Aurangjeb कैद कर लेता है 6 वर्ष की उम्र में was taken prison by Aurangzeb. Shahu को Aurangjeb कैद कर लेते हैं और साहू को छोड़ता कौन है? तो बहादुर शाह साहू को छोड़ देता है, जो Aurangjeb के बाद शासक बनता है। Released by Mughal emperor Bahadur Shah. तो बहादुर शाह इसे छोड़ देते हैं और Aurangjeb इसे अपने कैद में रख लेते हैं। साहू कौन है? तो साहू Maratha साम्राज्य का अंतिम शासक है, क्योंकि इसके बाद Maratha साम्राज्य टूटने बिखरने भी लगते हैं और फिर जो शक्तियां हैं वो किसके पास चलाता है? तो शक्तियां चले आते हैं पेशवा के पास और पेशवा अब प्रमुख हो जाता है। तो जरा पेशवाओं के बारे में हम एक बार बात कर ले, पेशवा के बारे में। चलिए, पेशवा जो प्रधानमंत्री भी है और सबसे इंपॉर्टेंट रोल अदा करते हैं Maratha साम्राज्य में, जिसमें आप देखिएगा बालाजी विश्वनाथ और बाजीराव प्रथम इंपॉर्टेंट पेशवा है, याद रखिएगा। बालाजी विश्वनाथ प्रथम पेशवा है, प्रथम, और बाजीराव प्रथम जो है ना ये सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसको बाजीराव मस्तानी फिल्म देखा होगा, मस्तानी है ना, जिसके चक्कर में बाजीराव सब कुछ खो देता है। ऐसा हो सकता है कि ऐसा हो जाता है कभी कभी, ऐसा हो जाता है, सच में होता है, लेकिन ये एज होना चाहिए 25 साल से कम, याद रखना, क्योंकि आफ्टर 25 ऐसा नहीं होगा। कैसा? वो एकदम मर जाने वाला जो प्यार होता है ना, वो पागल हो जाने वाला, जिसमें पागलपन भी हो सकता है, 25 से पहले ऐसा हो सकता है। बाजीराव प्रथम मस्तानी। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। इनके क्षेत्र और राज्य देखते हैं। सिंधिया, ग्वालियर, जो आगे चल करके पेशवा जो पूरा का पूरा Maratha साम्राज्य है वो किस तरीके से विभाजित होता है वो मैं बताता हूँ। Maratha साम्राज्य का विभाजन, Maratha साम्राज्य का विभाजन कैसे होता है वो देखो। सिंधिया, ग्वालियर के सिंधिया, इंदौर के होलकर, ऐसा करके क्वेश्चन पूछते इसलिए मैं बता रहा हूं। धार के पवार, बड़ौदा के गायकवाड़, नागपुर के भोसले, पूना के पेशवा, याद रखिएगा इस तरीके से। और शिवाजी महाराज की राजधानी कहाँ थी? रायगढ़, याद रखिएगा, ये बात मैंने आपको नहीं बताया शिवाजी महाराज के बारे में। इनकी राजधानी थी रायगढ़, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे बालाजी बाजीराव जो दूसरे हैं, आप पहले बालाजी राव तो देख लिए, बालाजी बाजीराव इसको बाला नाना साहेब के नाम से जानते हैं। और इसी के समय पानीपत का तीसरा लड़ाई हुआ था। पानीपत का तीसरा लड़ाई किसके किसके बीच में हुआ था? तो अब्दाली और यहाँ पे ध्यान रखिएगा सदाशिवराव सेनापति थे। भाऊ बोला जाता था, भाऊ, ठीक है, भाऊ भाऊ बोला जाता था। और एक बात ध्यान रखिएगा, इस समय तक पूरे भारत में Maratha सबसे शक्तिशाली था इस समय तक। मतलब Maratha इतना शक्तिशाली था कि मुगल सम्राट को पेंशन देता था, वो अपने अपने दम पर मुगल सम्राट बना के रखता था, इतना शक्तिशाली हो गया था Maratha. पानीपत का तीसरा लड़ाई होता है और मराठों को बिल्कुल अंदाजा नहीं था कि इस लड़ाई में मेरी इतनी क्षति होगी। और इस लड़ाई के बाद फिर Maratha शक्ति ऐसा कमजोर हुआ कि कमजोर ही रह गया, क्योंकि फिर अंग्रेज जो है ना तेजी से ऊपर उठना, हालांकि अंग्रेज इससे पहले 1757 की लड़ाई लड़ चुके थे, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पे ध्यान देते हैं, यहाँ पे पॉइंट, तो पानीपत की तीसरी लड़ाई 1761 में होता है। अब्दाली और सदाशिव भाव सेनापति थे, बालाजी बाजीराव वहां पे थे। यहाँ पे लड़ाई हारते हैं Maratha, और लड़ाई हारने के बाद सदाशिव भाव की मृत्यु हो जाती है। सदाशिव राव या भाव जिसको बोलते हैं, उनकी मृत्यु हो जाती है। ये समाचार सुनकर के बालाजी बाजीराव की भी मृत्यु हो जाती है और Maratha साम्राज्य बिल्कुल बिखरने लगता है। Maratha साम्राज्य को संभालने का काम माधवराव, नारायण राव, सवाई माधवराव, बाजीराव द्वितीय, ये सब करने का काम करते हैं, लेकिन ये सब सिर्फ नाम मात्र के राजा हैं, कोई संभालता नहीं है। यहाँ पर जो टूटा तीसरी लड़ाई में Maratha, वो टूट ही गया। और चूंकि और अंग्रेज बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे थे, तो यहाँ पे कहा भी जाता है इतिहासकारों के द्वारा कि पानीपत की तीसरी लड़ाई ये तो नहीं बताया कि भारत पे किसका राज होगा, लेकिन ये बता दिया कि भारत पे अब कौन राज नहीं करेगा। देखो ये एक निगेटिव स्टेटमेंट है, लेकिन इसको कैसे देखा जाएगा वो बताता हूं मैं कि पानीपत की तीसरी लड़ाई ये तो साबित कर दिया कि भारत पे कौन राज नहीं करेगा। तो कैसे साबित किया? Maratha राज नहीं करेगा क्योंकि Maratha हार चुका है अब्दाली से। अब्दाली राज इसलिए नहीं किया क्योंकि अब्दाली Maratha को हरा करके लूटपाट करके वापस ईरान चला गया, ठीक है। अंग्रेज इसलिए शासन नहीं कर सकते कि अंग्रेज विदेशी है और उसकी शक्ति अभी इतनी बड़ी नहीं हो गई है कि वो शासन कर ले, ठीक है। मुगल सम्राट बिल्कुल पेंशनखोर हो गया, उसके पास कोई ताकत नहीं है। नीचे में हैदर अली यानी कि जो मैसूर का साम्राज्य है उसमें भी उतनी ताकत नहीं है कि दिल्ली के सत्ता को संभाल सके। अवध नवाब के पास उतनी सत्ता नहीं है, बंगाल के नवाब के पास उतनी ताकत नहीं है, ताकत है ही नहीं। और वैसे भी अवध और बंगाल को इससे पहले अंग्रेज हरा चुका है, तो अंग्रेज एक ताकत के रूप में जरूर दिख रहा है, विकल्प अंग्रेज के तरफ जा रहे हैं, लेकिन इतिहासकार ने यह कह दिया कि कौन नहीं बनेगा, ये साबित हो गया। और अंग्रेज अंतिम में पूरे भारत को अपने में समाहित कर लेता है। ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। तो पानीपत की प्रथम लड़ाई भी बड़ा इंपॉर्टेंट था, लेकिन पानीपत जितना इंपॉर्टेंट तराइन की द्वितीय लड़ाई है, क्योंकि भारत में इस्लामीकरण की शुरुआत हो जाती है, उतने ही इंपॉर्टेंट पानीपत की तीसरी लड़ाई है, क्योंकि भारत में अंग्रेज और तेजी से आगे बढ़ते हैं और ईसाइयत शुरू हो जाता है हमारे देश में। और फिर यहाँ से अंग्रेज बड़ा इत्मीनान से 150-200 साल तक शासन करता है, बहुत इत्मीनान से।
तो पानीपत की तीसरी लड़ाई के बाद अंग्रेज हमारे भारत में शासन के लिए हो जाता है, और तराइन के द्वितीय लड़ाई के बाद इस्लाम, यानी कि इस्लाम हमारे यहाँ शासन करने के लिए, ठीक है। तो दोनों लड़ाई का इंपॉर्टेंस समझ में आता है, इंपॉर्टेंस आपको समझ में आना चाहिए दोनों लड़ाई का। और यहाँ पे फिर Maratha साम्राज्य विघटन में आ जाता है, माधवराव, नारायण राव, सवाई माधवराव, बाजीराव, फिर अब विघटन ही विघटन है, इसमें कहीं कोई बात नहीं है। और फिर आप फाइनली आंग्ल Maratha युद्ध होता है, जहां पे Maratha बिल्कुल बुरी तरीके से हारते हैं। प्रथम आंग्ल Maratha युद्ध होता है 1775 से 82 में, जो सलवाई की संधि से समाप्त होता है। दूसरा आंग्ल Maratha युद्ध होता है 1803 से 1806 में, जो बेसिन की संधि से समाप्त होता है। और तीसरा आंग्ल Maratha युद्ध होता है 1817 से 1818 में, जो कि निर्णायक रूप से Maratha समाप्त हो जाता है। तो मराठाओं का तो समाप्ति वही समय हो गया था। तो इसलिए मैंने आपको कहा, ध्यान रखिएगा एक बात को, इसलिए मैंने आपको कहा कि दो लड़ाई बड़ा इंपॉर्टेंट है। तराइन का दूसरा लड़ाई, तराइन का दूसरा लड़ाई 1192 और पानीपत का तीसरा लड़ाई, पानीपत का तीसरा लड़ाई 1761। इस लड़ाई के बाद इस्लामीकरण शुरू हो जाता है, इस्लामीकरण, और इस लड़ाई के बाद अंग्रेजों का सत्ता आ जाता है, ठीक है। ये था, तो ये था हमारा पूरा का पूरा मीडिएवल इंडिया। तो मीडिएवल इंडिया के बारे में हमने पहले वाले वीडियो में पूरा सल्तनत देखा, सल्तनत के बाद के वीडियो फिर हमने बहमनी वगैरह सब देखा, फिर दूसरे तीसरे वीडियो में हमने बाबर वगैरह देखा, फिर इस चौथे वीडियो में हमने Jahangir से आगे देखा। तो इस तरीके से हमने पूरा कर लिया है मीडिएवल इंडिया को। आप जो है ना अच्छे तरीके से वीडियो देखिए और एग्जाम का क्वेश्चन बनाइए। एग्जाम का क्वेश्चन बनाना बहुत इंपॉर्टेंट है। एग्जाम का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर अगर आप सॉल्व नहीं करते हैं तो फिर बड़ा मुश्किल है सिलेक्शन होना, क्योंकि जो कंपटीशन है हर लेवल पे हर एग्जाम में बहुत टफ है। रेलवे की बात करें तो वहाँ इंग्लिश है नहीं, तो वहाँ पे जीएस ही जीएस रोल अदा करता है। रेलवे के एग्जाम में सिलेक्शन चाहते हो तो वहाँ पे जीएस रोल अदा करता है, ठीक है, और उसमें भी आपको ये काम आएगा। एसएससी में आपको काम आएगा, CHSL में, सीजीएल में सेकेंड लेवल के एग्जामिनेशन जरूर काम आते हैं, जिसमें सिर्फ इंग्लिश और मैथ आते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरे कोई भी एग्जाम चला जाओ, चाहे राज्यों के एग्जाम हो, बिहार में बिहार एसआई यानी BPSSC लेते हैं, जो CG और MP वहाँ पे व्यापम लेते हैं, यूपी में UPSSSC लेते हैं, ठीक है, यूपी में। तो ये सारे जो राज्य आधारित एग्जामिनेशन है, यहाँ पर भी जीएस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करता है, बाकी दूसरे सब्जेक्ट का बहुत रोल नहीं है। तो जीएस आपको नौकरी दिलाएगा, पाना है। धन्यवाद।